दिगत दो महा से मन्ने कल्यान सिंग्जी अस्वस्त थे उनका उचार चलना था आज रात्री में सवा नो बजे उन्होंने अंतिम सांस ली है हम सब दुखी हैं उतरप्रदेश के अंदर मुख्यमंत्री की रूप में एक जन्नेता की रूप में उन्होंने सासन में सुचता दिड़ता मुल्यों और आदर्सों के प्रति अपने कारेकाल के दोरान जो आदर्स प्रस्तुत किये थे वो आज ही मानक बने हुए हैं से राम जन्भूमी मंदिर आंदूलन के वे गणी नीता थे मर्यादा प्रसोतम भगवान स्री राम किस पावन अस्थल पर भब्बे राम मंदिर के निर्मान का कारे आगे बढ़े इसके लिए आउस्यक्ता पड़ी तो सत्ता छोड़ने में भी उन्हें कोई संकूच नहीं हुई शादे समबर 1992 को विवादी धाचा गिरने के बाद सत्ता छोड़ने और इस बात की नैथिक जम्मेदारी लेते भे पनौने तत्काल मुख्यमंत्री पत से स्थिपा दिया था मान्य कल्यान सिंग जी का जाना ना केवल समाज का भारती राजनीती का पिल्टो भारती जनता पार्टी परिवार की भी अपूर्णी च्छती है मैं दिवंगत आत्मा की सांती की कामना करता हूं परिवार की सदस्यों से भी वाच्चीत्वी है प्रदेश के अंदर अभी रातरी मैं या सुबह ही हमारी कैबिनेट की बैठक होगी सोग प्रस्ताव पारित होने के साथ ही मन्य कल्यान सिंग जी के प्रदेश के लिए देश के लिए बारती राजनीती के लिए लोगतांत्रिक मुल्यों के लिए के गए योगदान के प्रति जर्धान जली देने के साथ ही प्रदेश मैं तीन दिन के राजकिय सोक और जिस दिन पर्षों सायकाल नरोरा मैं गंगाजी के तक पर अंतिन संसकार की कारवाई संपन्न होगी यानि 23 अगस्त को प्रदेश के अंदर सारजनी कावकाज गोशित रहेगा जिससे हर व्यक्ति अपनी दिवंगत नेता को स्रधान जली अर्पित कर सके मैं प्रदेश सासन की और से भारत माता कैसे महन सपूत जन्न ने आम जनक्या कंसाओं के लिए संगर्सों से राह बना करके अपना जीवन समर्पित किया उन्हें बिनम्र स्रधान जले अर्पित करता हूं अभी मान्य कल्यान सिंग जी की बहुत इक देह को लेकर के हम उनके आवास पे पहुंच रहे हैं कल प्राता आवास में फिर विदान भावन में और उसके प्रांट पार्टी कारेले में जो भी सुवेच्चों हंगे वे उन्हें सरधान जले अर्पित करेंगे कल सायकाल यहां से अलिगड़ चलेंगे अलिगड़ वहां पर उनका बहुत इक देह को अलिगड़ की जनता का पारश ने उन्हें प्राप्त हुआ था वहां पर स्टेडियम में दिवस्था की जा रही है पर्शों पुर्वाहन में उनकी जो कर्म भूमि थी जनम भूमि थी अत्रोली वहां से अलिगड़ से अत्रोली में जाकर के जनता दर्शन के लिए का भौत इक देह रखा जाएगा और उसके उप्रांद अप्राहन में नरोडा में अंतिम संसकार की कारवाई पुरे राच्किय सम्मान के साथ संपन्न होगा मैं इस सोषर पर प्रदेश शासन की और से भरती जन टापरटी परिवार की ओर से अपने दिवंगत नेता को नम्रसरधंजलिय अर्फित करता हूं इस वर से दिवंगत आत्मा की साम्ति की कामना करता हो तो संतप्त परिजणों के निहार मैं हम सब ने अपनी संबेदना ब्यक्ट की है और सभी लोग हर कार्यकरता को पार्टी के प्रते एक सदस्य को इसंभल प्राप्त हो कि हम उनके बताए हुए उन संघर्षों के रास्ते पर चल करके उत्तर प्रदेश के बारे में उन्होंने जो सपना देखा था उसको साकार करने में अपनी पूरी ताकत लगा दे